हेलो एवरिबन कैसे हैं आप सब आई हो बहुत अच्छे होंगे तो शादी खत्म होने के बाद दोस्तों मेरी दभीयत और जादा खराब हो गई है तो अभी में दीदी के घर में हूँ तो अभी जा रही हूँ डॉक्टर के पास दवारा से दवाई लाने और बहुत जादा ध दूप है तो दूप में चाता लिया है मैंने तो दोस्तों में होस्पिटल पहुंच चुकी हूँ तो अभी दिखाती हूं डॉक्टर को फिर बताती हूं आपको कि क्या बोलते हैं यह चोटा सा होस्पिटल है यह है यह है यह होस्पिटल चोटा सा दुदोल में यहां कि मेर साथ मेरा भांजो है दोस्तों हम दुदोल में पहुच गया है यह दुदोल का अब हम जा रहे हैं चौमीन खाने चल दोस्तों हम दोनों आए हैं चौमीन खाने क्या खाने आए हैं चौमी तो दोस्तों मैं रात को आगी थी ममी के दर ममी भी आई है और दी और जी जुड़ने आए यहां पर और कल नॉले को तेहार भी था तो हमने लड़की जो दूला दूलन थे उनको भी घर बुलाया था तो आज मैं जा रही हूँ वापिस मिना ली तो मैं मम्मी को भी बोरी थी साथ चलने को अब देखते हैं कि चलेंगे की नहीं और अभी बना रही हूँ मैं प्राइटे चूले के ओपर तो दोस्तों मैं जाने के लिए तैयार हो रही हूँ अब मम्मी मेरे साथ चाहरी है बुकार से तो इतनी हालत खराब हो रही है कि अभी तक गला ठीक नहीं हुआ है पूरी तरह से अभी भी बैठा ही है और डॉक्टर ने कल मुझे बोला कि आपको टाइफाइट बन रहा है और उन्होंने मुझे बहुत सारी मेडिसिन दी कल और रेस्ट करने को बोला है नोंने आपको दवाईया तो इतनी सारी दवाई दिया नहीं मुझे कल यह खांसी के लिए बाकी उखार के लिए यह सारी दवाईया दिया नंकल मुझे अब चलो तैयार हो जाते हैं अब दोस्तों हम निकल चुके हैं ममी के घर से अभी जा रहे हैं बस लेने के लिए लद्रौट तो यह सोजिते को मिचियां के अखियां पे मचियां पे मचियां तच तुटेया तो एम आसम तो स्री माता का मंदी में बस तो पोच चुके हैं लद्रौट और यहां से ममी के घर की दोरी है, वो है साथ किलोमीटर अब हम जाएंगे जाहू वह सबही जाएंगे भी पाइल बस यह है जाओ कभजार हम पहुंचुके हैं तो यहे बसके में एक बशलेंगी मनाली के लिये नहीं पर बच बढ़ बचार है और यहां पे चीजें बगध पुस्के रभू हकिव हम हमलती है हम ने आना था पाइल बस में पर पाइल बस में दोस्तों क्या हुआ उसमें बहुत जादा ग्राउट ता पीछे से बढ़ कि आई थी बस तो अब हम जा रहे हैं अलग बस में मंडी तक फिर देखते हैं और बस में जाएंगे वहां से दोस्तों अब हमारी बस खाली हो गई बिलकुल अब हम पहुंच चुके हैं निर चौक मंडी उसी लाल भादु साथ की तो अब हम पहुंच चुके हैं हनोगी माता के मंदिक के पास तो यह रहा हनोगी माता का मंदिर तो दोस्तों हम घर पहुंच चुके हैं तो अभी टाइम हो गए है छे बचके हैं तो थग गए हैं ममी इदर लेट गही है थग गही है इनको ठंड लग रही है तो फिर मिलते हैं कल एक और नहीं वीडियो के साथ अब तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें जिन तब तक यली बाव बाई